हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे मूंगफली और गुड़ से बने हुए गजक, जो कि सर्दियों में सबको बहुत पसंद आता है और ये मकर संक्रांति स्पेशल भी है। तो इसको बनाने के लिए, गजक को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे 500 ग्राम मूंगफली ले लिया है। इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे और कि ड्राई रोस्ट करने के लिए जो आप कढ़ाई या जो बर्तन ले रहे हैं वो एक मोटे तले का बर्तन लीजिए, जिससे कि आप ऐसा ना हो जाए कि आपकी मूंगफली कच्ची रह जाए और छिलके ऊपर से जलने लगे। तो उसके लिए आप मोटे तले की कढ़ाई लीजिए। और ये देखिए हमने मूंगफली को रोस्ट कर लिया है। और एक चीज़ ध्यान में रखिए कि जितना आपने मूंगफली लिया है, अगर हमने 500 ग्राम मूंगफली लिया है तो 500 ग्राम हम गुड़ भी लेंगे। अगर आपने 500 ग्राम मूंगफली और 500 ग्राम गुड़ गुड़ ये दोनों चीज़ बराबर की मात्रा में होना चाहिए। तो इसको मैंने एक किचन टॉवल पे डाल लिया है। मेरी मूंगफली भुन गई थी और ठंडी भी हो गई है। अब इसको इसी तरीके से मसल के मैं साफ़ कर लूँगी। और आपके पास कोई ऐसे थोड़ा मोटी उसकी छन्नी हो तो आप उससे छान लीजिए, मेरे इसमें नहीं छन रहा है। ये मूंगफली भी गिर रही है तो इसको मैं ऐसे प्लेट से जो है साफ़ कर लूँगी। तो साफ़ कर लिया है, उसके बाद जो इसमें मूंगफली साबुत रह गई है उसको मैं किसी पत्थर से या किसी चीज़ से आप उसको मसल के दो टुकड़े में कर लीजिए। अब कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा डाल दिया है घी दो चम्मच और यहाँ पे 500 ग्राम जो मैंने गुड़ लिया है उसको मैं ऐड कर दे रही हूँ इसमें। और धीमी आंच पर ही ये हम करेंगे, गुड़ को हम पिघलाएँगे। और जब आप गुड़ को पिघला रहे हैं तो आप गैस की फ्लेम को एकदम स्लो रखिए फ्रेंड्स। यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली बात है कि अगर आप गुड़ को पिघला रहे हैं तो आपकी गैस एकदम लो होनी चाहिए। धीमी आंच पे ही आपको ये गजक बनाना है। बहुत ज़्यादा करें कभी तो आप थोड़ा सा मीडियम कर सकते हैं, वरना अगर आप ज़्यादा तेज़ कर देंगे तो गुड़ में हमारे फ्रेंड्स पानी तो पड़ा नहीं है तो ये जल्दी से जल जाएगा। तो ये आप ध्यान में रखिए कि आपको धीमी धीमी आंच पर ही बनाना है गजक को। तो गुड़ हमारा पकने लगा है, आप देख सकते हैं। एक बार मैं इसको चेक कर लेती हूँ, कटोरी में पानी ले लीजिए और इसमें गिरा के कुछ बूंदे मैं चेक करती हूँ कि ये रेडी हो गया है या नहीं हो गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अभी रेडी नहीं हुआ है, इसकी गोली बनने लगी है गुड़ की। और जब आपकी गोली बनने लगे गुड़ की तो आप ये समझ जाइए कि ये जो गुड़ है आपका वो लड्डू बनने के लिए तो तैयार हो गया है, लेकिन अभी ये जो है गजक बनने के लिए तैयार नहीं हुआ है। तो गजक बनाने के लिए ये गुड़ नीचे जब गिरेगा तो जो ड्रॉप हम इसकी गिराएँगे वो लंबा लंबा गिरेगा और वो गुड़ टूटेगा, उसको हमें तोड़ के देखना है, वो गोली नहीं बनेगा, मतलब कहीं इकट्ठा नहीं होगा कटोरी में जाके, वो जैसे गिरेगा वैसे ही रह ठंडा होके कड़ा हो जाएगा उसमें।
तो अब हमको लगता है रेडी हो गया है। चलिए एक बार फिर से चेक कर लेती हूँ कटोरी में। अब तीन बार मैंने चेक किया है इसको, देखिए अब ये रेडी हो गया है क्योंकि जिस तरीके से गिर रहा है वैसे ही ये जम जा रहा है कटोरी में। तो देखिए अब इसको आप देखिए लंबा लंबा ये गिरा है। अब आप इसको तोड़ के देखेंगे तो ये पट से टूटने की आवाज़ आ जाएगी, बढ़ेगा नहीं बिल्कुल भी गुड़ ये। तो ये रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अब फटाफट से इस स्टेज पर आपको फॉइल पेपर में घी लगा के तैयार कर रखना है, बेलन में घी लगा के रखना है। और देखिए यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है आधा चम्मच बेकिंग सोडा। ये इस गजक का सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हैं। आप जैसे ही बेकिंग सोडा यूज करेंगे आप देखेंगे कि आपका गुड़ जो है वो फूल के आ जाएगा बिल्कुल। और इस स्टेज पर आपको बहुत जल्दी जल्दी से काम करना है क्योंकि अब फटाफट से आप इसको मिक्स करेंगे, उसके बाद तुरंत इसमें आप मूंगफली का दाना ऐड कर दीजिए। और जैसे ही ये हम मीठा सोडा डालते हैं वैसे ही हमारा गुड़ जमना स्टार्ट हो जाता है। तो फटाफट से इसको मिलाइए और आप उधर सिल्वर फॉइल पे घी लगा के पहले से तैयार कर लीजिए, रख लीजिए। और अब इसको हम मिक्स करने के बाद तुरंत ही देखिए तुरंत टाइट होने लगता है और एकदम सेट होने लगता है। तो इसको फटाफट से मैंने यहाँ पे सिल्वर फॉइल पे लगा दिया है फ्रेंड्स। और इसको कर, किसी चम्मच की सहायता से करछी का और इसका साफ़ करके हमें जल्दी से जल्दी इसको सिल्वर फॉइल पे फैला देना है, नहीं तो ये सूख जाएगा तुरंत। तुरंत ही सूखने लगता है, बहुत जल्दी टाइट हो जाता है ये, जिसकी जिस तरीके से हम लोग चाशनी बनाते हैं। तो इस स्टेज पर मैं बहुत जल्दी जल्दी फटाफट से काम कर रही हूँ, घी लगा के हाथों में अपने और इसको फैला रही हूँ क्योंकि अभी ये गर्म है। तो बेलन भी मैंने घी लगा के रेडी कर लिया है फ्रेंड्स, लेकिन अभी ये बेलते नहीं बन रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म है, मैं फैला दे रही हूँ। और मैं बहुत ज़्यादा पतला इसको नहीं बेलूँगी क्योंकि इन लोग पहले मैं एक बार बना चुकी हूँ अभी थोड़े दिन पहले, तो वो मैंने पतला बनाया था, तो इन लोगों ने कहा है कि ये वाला गजक थोड़ा मोटा बनाना, तो मैं इसको थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा ही बनाऊंगी जैसे रेडीमेड गजक आते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने इसी तरीके से सिल्वर फॉइल लगा लिया है, ऊपर से गर्म था तो डायरेक्ट नहीं बेल पा रही थी मैं, और अब ठंडा भी हो गया है तो ठंडा हल्का गर्म रहे उसी समय मैं इसमें लगा देती हूँ जो है ए, कट लगा दूँगी चाकू की सहायता से। और जिस शेप में आपको चाहिए मैं स्क्वायर शेप का कट लगा दे रही हूँ इसमें। और कट लगाने के लिए मैं बहुत ज़्यादा सख्त हो गया, दोबारा जब मैं कट लगाने लगी तो मैं कट भी नहीं लगा पा रही थी, तो मैंने इसके लिए जो है अपने घर में जो है इनकी जो है चाचू की मैंने मदद लिया, इनके बच्चों के मैंने कहा भाई कट लगा दो क्योंकि बहुत ताकत लग रही थी इसमें, तो इसके लिए मुझे किसी जेंट्स की मदद लेनी पड़ी। और देखिए कट लगा के मैंने एकदम से तैयार कर दिया है इसको। अब एक बार कढ़ाई साफ़ कर लेते हैं चलिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लग गया है। तो कढ़ाई साफ़ करने के लिए मैंने इसमें पानी डाल दिया है, गैस जला लीजिए, गर्म पानी से ये फटाफट से साफ़ हो जाएगी कढ़ाई ऊपर पानी डालते हुए।
और देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसे हम पानी को इधर उधर डालते हुए, क्योंकि कुछ लोगों का कमेंट होता है कि कढ़ाई कैसे साफ़ किया जाए तो बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगी। और ये गजक हम निकाल लेते हैं। देखिए, गजक हमारा रेडी हो गया है। अभी हम आपको दिखाएँगे, गिरा के देखिए आवाज़ आएगी इसमें। देख सकते हैं कि कितना अच्छे पीसेस गजक के बन के आए हैं। इसको मैंने कट करके निकाल लिया है फ्रेंड्स, और मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी। ये देखिए कितना अच्छा टूट रहा है और बिल्कुल सख्त बन के आया है, बहुत अच्छा गजक बना है। तो अगर आपको हमारे इस मकर संक्रांति स्पेशल गजक की रेसिपी अच्छी लगी हो, देखिए आवाज़ कैसी आ रही है, तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।